कि अज़िए विडियो में चेप्टर फाइप में वर्क्षिट एट करेंगे तो वर्क्षिट एट में आपको ट्रू एंड फॉस दिया हुआ है आपको सही स्टेट्मेंट के लिए टू और गलत स्टेट्मेंट के कि यह पॉस लिएक वार्रीट्मेंट है अल्फाबेटि की हैं नमबर अं जीम अलफाबेटि कीब अल्फाबेटिक कीब नमबर प्रिंट्ट रहता है तो यह इस्टेट्मेंट हम गलत करेंगे क्यों करेंगे लएक लगर통 चोनेटार जालवेट कीब पीरिंबर नहीं सु और ज इक तो आपको दियान देना है कि बिस्टेटमें ड़त होगा क्यों गलत होता है तो फिर गलत kynों होता है वेडियों से लेकर चैन तक चैन तक नहीं होता है नाईं तक होता है इसलिए इस टेटमेंट क्या हो जाएगा गलत हो जाएगा, थर्ड है, कर्षर is a blinking marker for where the next character will get type, कर्षर जो है blinking करता है, और next character type करने का बताता है, तो यह सही है, कर्षर हमारा यही काम करता है, फोर है, the space bar key is labeled space bar, space bar key पे labeled होता है, जी नहीं, इस लेवल नहीं होता है, वो सबसे longest की होता है, हम उसी से उसको जानते हैं कि यह space bar key है, यह गलत हो जाएगा, the back space key is used to erase a character, back space key से हम erase करते हैं character को, यह भी statement शही है, यह हो जाएगा, true, when caps lock key is on, you type in small letter, जब caps lock key on होता है, तो हम small letter type करते हैं, यह pause है, क्या करते हैं, capital letter type होता है, जब on रहता है, तो capital letter type होता है, small letter type नहीं होता है, इस वज़े से यह wrong हो जाएगा, you cannot print sign which are on the upper portion, on key, जो sign होता है, वो upper portion पे print नहीं होता है, तो यह नहीं बिलकुल, यह गलत statement है, इसको हम fall करेंगे, जो sign होता है, वो आपके उपर printed होता है, जिससे हम देखकर print करते हैं, ठीक है, shift के साथ हम press करते हैं, तो sign print होता है, यह कह रहा है कि इसमें print नहीं होता है, sign, तो statement आपका गलत हो जाएगा, अब चलते हैं, next हमारा worksheet है, worksheet 9, बच्चो, worksheet 9 जो है, वो fill in the blanks है, आपको hint दिया हुआ है, बुक में ओपर hint दिया हुआ है, मैंने hint नहीं लिखा है, लेकिन आप जब यह worksheet करेंगे, तो आप book में hint भी देख लिजेगा, ओपर दिया हुआ है, तो first हमारा है, when a key dash is pressed, the CPU takes action accordingly, तो जब आप key press करते हैं, CPU उसी के according action लेता है, तो अगर आप जो key press करेंगे, CPU उसी के according, आपको print करेगा, accordingly उसी के key के हिसाब सही आपको चलता है, second है, a dash is small blinking marker in the typing window, a dash cursor, यहाँ पो जागा है, a cursor, a cursor is small blinking marker in the typing window, third में हो जाएगा, a dash key have letter a to z print on them, किस पे आपका a to z जो letter है वो print होता है, तो alphabet key, alphabets, alphabetic key, ठीक है, alphabetic आपका option है, इसमें, fourth है, numeric key have number dash printed on them, तो क्या होता है, 0 to 9, तो प्रिंट होता है, number key पे, fifth है, the cursor control key are used to move the cursor, cursor control key से हम move करते हैं, किसको करते हैं, cursor को करते हैं, sixth है, when the caps lock key is on, जब caps lock key on होता है, you can type in capital, capital letter, capital letter type होता है, seventh है, sign on the upper part of key can only be printed with the help of the shift key, जो sign print होता है, key पे, उसको हम shift key के साथ जब press करते हैं, तब ही वो sign print होगा, otherwise नहीं होगा, ठीक है, बच्चों मैं आपको question answer आपको PDF बना के भेज़ दूँगा, आपके ग्रूप में, आप उसे देखकर अच्छे से साफ साफ handwriting में लिक्रीज देगा, thank you, have a nice day.